Welcome back everyone. आज हम बात करेंगे nonlinear data structure के बारे में और आपको बताएंगे nonlinear data structure होता क्या है। Tree एक nonlinear data structure है जिसके अंदर डेटा जो स्टोर होता है वो किसी सीक्वेंस में नहीं होता है, कोई ऑर्डर फॉलो नहीं करता है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि nonlinear data structure जो कि Tree है वो होता क्या है। तो Tree के अंदर बेसिकली हमारे नोड्स होती हैं। तो डेफिनेशन ये बोलती है, a tree is defined as finite set of elements और nodes such that one of the node present at the top of tree is marked as root. Second point, the remaining element are partition across multiple sub trees. तो मतलब ये है कि जो Tree जो होता है तो उसके अंदर नोड्स होती हैं और सबसे ऊपर जो नोड होती है वो पेरेंट नोड कहलाती है, जिसको हम रूट नोड बोलते हैं। तो राइट हैंड साइड पे आप देख सकते हैं डायग्राम में मैं कुछ ओवल ना ओवल या सर्कल आप बोल सकते हो नाम के कुछ सिंबल्स बना रहा हूँ आपको समझाने के लिए कि Tree होता क्या है। ओके, तो यहाँ पे मैंने अभी तीन चार बना दिए और ये जब कंप्लीट हो जाएगा तो आपके सामने एक स्ट्रक्चर तैयार हो जाएगा nonlinear data structure का, जिसका नाम है Tree. तो ये ओवल शेप में जो मैंने बनाए हैं ये यहाँ पे कहलाते हैं नोड्स। तो जितने भी ओवल शेप में आपको यहाँ पे दिख रहे हैं ये सारे नोड्स हैं और ये जो लाइन दिख रही है एक सर्कल से दूसरे सर्कल को कनेक्ट कर रही है, इसको हम बोलते हैं पाथ। तो देखिए यहाँ पे हर नोड एक दूसरे नोड से कनेक्ट हो रही है वाया पाथ। नोड्स हैं उनको मैं आपस में एक दूसरे से कनेक्ट कर दूंगा और यहाँ एंड में आपके सामने एक Tree स्ट्रक्चर बन जाएगा। तो अभी मेरी ये राइट हैंड साइड वाली नोड मैं कनेक्ट कर रहा हूँ और ये देख सकते हैं आप मेरा एक Tree स्ट्रक्चर बन गया है। इसके अंदर मैंने डेटा स्टोर कर दिया है नोड्स में A B C D E F G H I. तो हर नोड के अंदर डेटा स्टोर कर दिया है और सबसे ऊपर जो नोड होती है उसको हम root बोलते हैं और उसके नीचे जितनी नोड्स होती हैं वो चाइल्ड नोड्स कहलाती हैं। तो आप डायग्राम में भी देख सकते हैं कि चाइल्ड नोड्स वो होती हैं जो कि रूट नोड के नीचे होती हैं कि B C D E F G H I सारी की सारी हमारी चाइल्ड नोड है। तो right side right hand side पे वो आपको बता रहा है कि पेरेंट नोड कौन सी होती है। तो वो नोड जिनके चाइल्ड होते हैं वो पेरेंट नोड कहलाती है। जैसे कि यहाँ पे B comma C comma D comma A, तो ये हमारी क्या है, ये सारी हमारी पेरेंट नोड है। तो पेरेंट नोड वो होती हैं जिनके चाइल्ड होते हैं। तो राइट हैंड साइड पे आप देख सकते हैं मैंने पेरेंट नोड के नोड्स के नाम लिख दिए हैं। आगे चलते हैं और आपको बताते हैं कि leaf node क्या होती है। तो एक Tree में हमारी टाइप की एक नोड है जिसको हम leaf node बोलते हैं। तो लीफ नोड्स वो नोड्स होती हैं जो कि आपको बिल्कुल एंड में पाई जाती हैं, मतलब उनका कोई भी चाइल्ड नहीं होता है।
तो यहाँ पे अगर मैं कुछ लीफ नोड्स का नाम लिखूँगा तो वो नाम इस प्रकार है, आप डायग्राम में भी देख सकते हैं। लेकिन आगे चलने से पहले एक बार मैं आपको डेफिनेशन बताता हूँ कि leaf node की डेफिनेशन क्या होती है। तो leaf nodes are those nodes which do not have any child. तो वो नोड जिनका कोई भी चाइल्ड नहीं होता है वो नोड्स हमारी कहलाती हैं लीफ नोड्स। तो यहाँ पे डायग्राम में अगर हम देखेंगे तो राइट हैंड साइड मुझे कुछ नोड्स ऐसी दिख रही हैं जिनका कोई भी चाइल्ड नहीं है, ठीक है। तो उनको मैं यहाँ पे मार्क करके भी आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे लीफ नोड है ई, क्योंकि ई का कोई भी मेरा यहाँ पे चाइल्ड नहीं है। फिर है एफ, एफ का भी कोई चाइल्ड नहीं है। फिर है जी, फिर है एच, फिर है आई। तो ये वो नोड्स हैं जिनका कोई भी चाइल्ड नहीं है, तो इसलिए हम इनको लीफ नोड कहते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख के भी दिखा देता हूँ आपको। तो जैसे कि E, F, G, H, I node कहलाई जाती है, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं एक और टर्म को जो कि Tree के अंदर बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, डिग्री ऑफ Tree. तो डिग्री ऑफ Tree या डिग्री ऑफ नोड्स हमारा ये बताता है कि number of sub trees coming out of nodes. तो कितने नंबर ऑफ सब Trees हमारे एक पर्टिकुलर नोड में है, तो वो हमारा बताता है डिग्री। तो चलिए देखते हैं डिग्री हम कैसे निकालते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया डिग्री और फिर यहाँ पे मैं हर नोड के पास जाके उसकी डिग्री लिखूँगा। तो जैसे नोड ए के पास पहले मैं गया और लिखा मैंने नोड ए is three. तो नोड ए is three का मतलब है यहाँ पे थ्री हमारे यहाँ पे ये बता रहा है कि इसके तीन पाथ निकल रहे हैं। देखिए ए से हमारा पहला पाथ बी की तरफ जा रहा है, फिर ए से एक पाथ सी की तरफ जा रहा है, फिर ए से एक पाथ हमारा डी की तरफ जा रहा है। तो ऐसे ही हम हम नोड बी के पास जाएंगे और बी के लिए लिखेंगे बी नोड is to, मतलब बी नोड जो है उसका पाथ कितना है, उसका डिग्री कितना है टू। कैसे? क्योंकि बी से आपका ई कनेक्ट हो रहा है, आप देख सकते हैं, और बी से ही आपका एफ कनेक्ट हो रहा है। तो सिमिलरली मैंने यहाँ पे डी नोड के बारे में भी लिख दिया, उसका भी है टू क्योंकि उससे एच और आई कनेक्टेड है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट टर्म की तरफ चलते हैं, लेवल्स। तो लेवल्स क्या होते हैं Tree के अंदर, तो यहाँ पे जानने के लिए हमें स्टार्टिंग में जाना पड़ेगा। तो टॉप पे हमारा ए है, फिर उसके नीचे हमारा बी है, फिर उसके नीचे हमारा ई है। तो लेवल जो ए है उसका लेवल है ज़ीरो, बी है उसका लेवल है वन। तो वन पे हमारे कौन कौन से आ रहे हैं, बी सी डी। तो लेवल वन पे हमारे बी सी डी आ रहे हैं और लेवल टू पे हमारे E F G H I, तो ये सारे मैंने एक ही उसमें ले लिए, लेवल टू पे ही ले लिए। लेकिन डायग्राम में आप देख सकते हैं ई और एफ का जो पाथ है वो थोड़ा स्ट्रेच हुआ हुआ है, लेकिन सब एक ही लेवल पे हैं। तो ये आपके हमारे लेवल टू पे आ गए, तो आप देख सकते हैं। तो हम आपको डायग्राम में ही ड्रॉ करके दिखा देता हूँ कि level zero, level one, level two और लेवल थ्री अगर हुआ तो कैसे होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो पेरेंट है आपका वो लेवल ज़ीरो पे है और ये जो लाइन आपके लेफ़्ट टू राइट मैंने बनाई है ये लेवल वन कहलाता है, ठीक है। और इसके नीचे जब हम जाएंगे तो आपको लेवल टू मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए डायग्राम में भी अब बता रहा है आपको कि ए जो है ज़ीरो लेवल पे है और ये देखिए एच आई और जी मैंने लेवल टू पे रख दिया है, ठीक है। उसके नीचे जो लेवल अगर आता है तो वो आपका लेवल थ्री है। लेकिन आपको पहले मैंने बताया है, मैंने अपने डायग्राम में ई और एफ को एक ही लेवल पे रखा हुआ है, ठीक है। तो चलिए अब नेक्स्ट हम टर्म की तरफ चलते हैं, डेप्थ या हाइट ऑफ Tree. तो हाइट ऑफ Tree क्या होती है, हम root से लेके, ठीक है, leaf node तक की अगर हम बात करते हैं तो वो हमारी हाइट ऑफ Tree होती है। तो यहाँ पे हाइट is हम लेंगे लॉन्गेस्ट पाथ, तो लॉन्गेस्ट पाथ हमारा है ए बी एफ या ए बी ई, तो ये हमारा हो गया थ्री, वन टू थ्री। तो हम यहाँ लिखेंगे हाइट is three. तो देखिए ये हमारा पाथ है जो कि डायग्रामेटिकली मैं आपको ड्रॉ भी करके दिखा रहा हूँ। और यहाँ पे वन टू थ्री, तो थ्री नोड्स हैं, तो इसकी हाइट कितनी हो गई थ्री। तो मैक्सिमम नंबर ऑफ नोड्स जिस पाथ में होंगी आपको वो पाथ लेना है, ठीक है। तो नेक्स्ट हम चलते हैं पाथ। तो पाथ हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, पाथ ऑफ अ Tree. तो यहाँ पे मैं पाथ मैंने लिख लिया है और आपको यहाँ पाथ अगर ए से लेके ई तक जाना है, अगर ए नोड से ई नोड तक जाना है तो मैं, या ए नोड से एफ नोड तक जाना है तो मैं लिखूँगा ए, फिर बी नोड, फिर बी से मैं आऊँगा एफ पे। ऐसी मैं अगर ए नोड से जा रहा हूँ एच नोड की तरफ जाना तो ए डी एच, तो ए के पास जाऊँगा, फिर ए, ए से फिर डी के पास जाऊँगा, डी नोड पे, डी से फिर एच के पास जाऊँगा। Similarly for A D I.
So learners, अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे और नेक्स्ट वीडियो में जितनी भी Tree की टर्मिनोलॉजीज़ हैं उन पे हम आ, काम करेंगे और आपको बताएंगे कि Tree पे वर्क कैसे किया जाता है।
Till then keep learning.